नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ आई है नर्सिंग और जो पैरामेडिकल वाले बच्चे हैं उनके लिए क्या कुछ है वो सब चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहे और अभी तक अपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और टेलीग्राम, व्हाट्सअप और जो Facebook Group है उनसे आप लोग जरूर जुड़ सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है और इसके अलावा कोई भी क्वेरी रहती है तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे manish.pandat नाम से है और लिंक भी मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहां से आप मेरे से कांटेक्ट भी कर सकते हैं। आपकी जो भी क्वेरी रहती है वो यहाँ पे मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। सबसे बड़ी बात, न्यूज़ क्या है, हरियाणा कर्मचारी आयोग ने ग्रुप सी के नौ ग्रुपों के ग्यारह हज़ार नौ सौ नब्बे पदों के लिए पेपर लेने की तैयारी की है, ठीक है, यानी कि एचएससी है, ठीक है। इन्होंने सीटी एग्जाम ले चुके हैं, यानी कि प्री एग्जाम इनका हो चुका है। अभी ये जो मेंस एग्जाम है यानी कि जो वैकेंसी के अगेंस्ट है उसका एग्जाम अभी होना रहता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक बहुत अच्छी खबर तो ये आई है, आपको ये पता चल जाएगा कि बच्चे कितने हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जिन जिन का एग्जाम होना है पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। जैसे एक तो स्टाफ नर्स का एग्जाम हो जाएगा, जूनियर कोच का हो जाएगा और एस ए एल एम हो जाएगा, इलेक्ट्रिशियन, वी एल डी ए का हो जाएगा, fire fireman operator cum driver, M P S W female का है, डिस्पेंस आयुर्वेदिक का है, ऑप्थेल्मिक सहायक का है और ऑपरेशन थिएटर सहायक, ठीक है। टोटल ग्यारह हज़ार नौ सौ नब्बे। अब बात करें स्टाफ नर्स की, ठीक है, यानी कि नर्सिंग ऑफिसर की, तो पंद्रह सौ चौवन तो ये वैकेंसीज हैं, ठीक है, आप लोगों को पता ही होगा। और इसके अंदर सिर्फ तेईस सौ अड़तीस ही बच्चे जो सीटी क्वालिफाई हैं जिन्होंने स्टाफ नर्स के लिए अप्लाई किया है, तेईस सौ अड़तीस बच्चे हैं, यानी कि डेढ़ गुना बच्चे, एक सीट पे डेढ़ बच्चे, यानी कि आप लोग इस तरीके से बोल सकते हो कि दो सीट पे तीन बच्चे हैं, ठीक है। यानी कि कंपटीशन बहुत ही कम है, बट ये नहीं है कि आपको पढ़ना नहीं है, फिर भी आपको अपनी जो स्टडी है उस पर फुल्ली कंसंट्रेशन के साथ कंप्लीट तैयारी करनी है। कैसे क्या कुछ है वो अलग से एक वीडियो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। और जो प्रैक्टिस सेट वगैरह है, स्टडी मटेरियल है, वो आपको हरियाणा नर्सिंग नाम से, हरियाणा नर्सिंग स्टूडेंट नाम से Telegram Group है, वहाँ पे भी मिल जाएगा। और मैं और भी जो स्टडी मटेरियल है वो इससे रिलेटेड डाल दूंगा, ठीक है। अब आपके पास टाइम कितना है वो सच सब चीज़ें भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। उससे पहले जैसे एक है वी एल डी ए, ठीक है, इसकी भी सात सौ सैंतालीस वैकेंसी है और सिर्फ पंद्रह सौ छः बच्चे हैं। इसके बाद एम पी एस डब्ल्यू वाले हैं, चार सौ चौरानवे वैकेंसीज हैं और ग्यारह सौ अड़सठ बच्चे हैं। अगर यहाँ पे इन सभी में बात करूँ मैं, ऑपरेशन थिएटर सहायक की भी एक सौ अस्सी वैकेंसी और दो सौ बहत्तर बच्चे हैं। इन सभी में से सबसे कम कंपटीशन कहाँ है? स्टाफ नर्स के अंदर, सिर्फ डेढ़ गुना बच्चे हैं, ठीक है, सबसे कम इसी में है, तेईस सौ अड़तीस बच्चे ही हैं, ठीक है। इसमें से भी काफ़ी ऐसे हैं जो गवर्नमेंट जॉब लग चुके हैं, जो मेंस एग्जाम नहीं देंगे, ऐसे काफ़ी बच्चे हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी खबर है। और बाकी जो भी इसके रिलेटेड जो स्टडी मटेरियल है वो सब चीज़ें मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा और वो आप लोगों को उसके अकॉर्डिंग आप लोग तैयारी कर सकते हैं, कैसे क्या कुछ आएगा वो सब चीज़ें उसके अंदर हम कवर करके चलेंगे। तो जब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।